हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कटहल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी की रेसिपी और आज की सब्ज़ी को हम कुकर में बनाने वाले हैं, तो ये झटपट बनके तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए देरी ना करते हुए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कटहल की मसालेदार सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 300 ग्राम के जितना कटहल लिया हुआ है, जिसे हमने छील करके ऐसे बड़े-बड़े टुकड़े में कट कर लिया हुआ है। ये थोड़ा सा बड़े साइज़ वाला कटहल है, जो छोटे साइज़ का आता है सेम इसी तरीके से आप वो वाला कटहल भी बना सकते हैं। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं। प्याज को ऐसे रफली चॉप कर लिया हुआ है क्योंकि हमें इसका पेस्ट तैयार करना है, तो हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे। यहाँ पर दो सूखी लाल मिर्ची ली हुई है मैंने, आप चाहें तो हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। सात से आठ काली मिर्च के दाने डालेंगे इसी में, दो लौंग डाली हुई है मैंने और एक छोटा टुकड़ा जावित्री का डाला हुआ है, एक ये इलायची है उसे भी हम ऐसे खोल के डाल देंगे। चाहे तो आप इसका छिलका इसी में डाल के पीस लें या फिर इसे हटा भी सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो बिना पानी के ही हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा इस तरीके का जो पेस्ट है वो अच्छे से बन के तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर एक कटोरी में हम एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, दो छोटे चम्मच के जितना हम धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर है, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला हुआ है और दो छोटे चम्मच हम बेसन डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ दो छोटी चम्मच बेसन का ही इस्तेमाल करना है। अगर चम्मच बड़ा है तो एक ही चम्मच डालिएगा। सारे ही ड्राई मसालों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका पतला सा घोल तैयार करेंगे। तो देखिए ऐसे हम मिक्स कर लेंगे और लम्स रहित हमें इसे इसका जो घोल है वो तैयार कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मसालों का घोल है वो कुछ इस तरीके से तैयार है। अब ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैंने थोड़ा पानी डाल करके और पतला कर दिया हुआ है। इसे हम साइड में रख देंगे। अब गैस में हमने एक कुकर रखा हुआ है, इसमें हम तेल डालेंगे। तो पहले हम बस दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ये कटा हुआ कटहल डाल करके कटहल को फ्राई करेंगे। तो हमें बस इसे हल्का सा सैलो फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा डीप फ्राई मैं इसे नहीं कर रही हूँ, बट थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो जो टेस्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहें तो बिना फ्राई किए भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर हल्की सी ब्राउन कोटिंग आ गई है। कटहल को मैंने तीन से चार मिनट तक हल्का सा चलाते हुए फ्राई कर लिया हुआ है। अब हम कटहल को निकाल लेंगे। अब उसी कुकर में हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे तो लगभग चार चम्मच के जितना तेल और डाला है। एक तेज पत्ता डालेंगे, एक चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें हींग डाली हुई है। जीरा अच्छे से भुन जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे जो हमने प्याज लहसुन का पेस्ट तैयार किया था, वो पेस्ट हम इसमें पूरा का पूरा डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में हमें प्याज को अच्छे से भूनना है। जी हाँ दोस्तों, मसाला भूनते वक्त अक्सर गलती ये हो जाती है कि प्याज अच्छे से भुनती नहीं है तो उसमें एक मिठास सी रहती है, इसलिए प्याज को अच्छे से भूनना ज़रूरी है। तो यहाँ पर प्याज को, ये पेस्ट को मैंने अच्छे से भून लिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें ये मसालों का घोल डाल देंगे। जब प्याज अच्छे से भुन जाएगी इसके बाद ही आपको मसाले का घोल डालना है। और मसाले का घोल डालने के बाद हम इसे बीच-बीच में ऐसे चलाते हुए दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि हमने इसमें बेसन का इस्तेमाल किया हुआ है तो ये थोड़ा सा चिपकेगा, बट जैसे ही मसाला अच्छे से भुन जाएगा ये चिपकना भी बंद हो जाएगा। तो मसाले के अच्छे से बहुत ज़्यादा भूनना ज़रूरी है। मसाला जितने अच्छे से भुनेगा सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। मसाला भुन गया है, मैंने इसमें कटहल डाल दिया हुआ है फ्राई किया हुआ, और इसे हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक और भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा गिलास के जितना पानी डाला हुआ है, क्योंकि हम इस सब्जी को कुकर में बना रहे हैं तो पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं होगा। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और अब हम इसे कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी आने तक पका लेंगे। तो मैं बस इसे हाई फ्लेम में दो सीटी आने तक पकाती हूँ और हमारा जो कटहल है वो अच्छे से गल जाता है। और ये डिपेंड करता है आपकी कुकर की क्वालिटी पर कि कितने सीटी में जो कटहल है वो अच्छे से गलेगा, तो आप उसी हिसाब से अपने हिसाब से पका लीजिएगा। ये देखिए प्रेशर ख़त्म हो गया है, ढक्कन हटा के देखा कटहल हमारा अच्छे से पक चुका है। बाद में हमने इसमें डाल दिया हुआ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी कटहल की सब्जी बनके तैयार है। इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी।